हाय एवरीवन, एपिसोड थ्री के स्टार्ट में हम देखते हैं कि त्यान ल्यूशी को गिरने से बचा लेती है और त्यान के टच करते ही ल्यूशी को फिर से होश आ जाता है। फिर हम देखते हैं कि पार्टी के बाद ल्यूशी त्यान को उसके घर के पास छोड़ रहा होता है। तभी त्यान इससे कहती है कि प्रेसिडेंट, अगर आपको कोई बीमारी है तो अपनी बीमारी ठीक करवा लो, आप इधर उधर बार बार बेहोश क्यों होते रहते हो? तो ल्यूशी इसे झूठ कहता है कि ना मुझे लो ब्लड शुगर हो गया था इसलिए मैं बेहोश हो गया था। तो त्यान कहती है कि अच्छा मुझे घर छोड़ने के लिए thank you. फिर ल्यूशी त्यान को ऑफर देता है कि मैं तुम्हें अपनी कंपनी की सीनियर एम्प्लॉय बनाना चाहता हूँ और उसे कॉन्ट्रैक्ट देता है। तो त्यान बहुत ही खुशी खुशी पढ़ने जा रही होती है। तो ल्यूशी इसे रोकता है और कहता है कि घर जाके पढ़ना और ज़्यादा सरप्राइज मत हो जाना। फिर हम देखते हैं कि त्यान अपनी फ्रेंड रोज़ के साथ वो कॉन्ट्रैक्ट पढ़ती है और वो कॉन्ट्रैक्ट ल्यूशी की पर्सनल असिस्टेंट बनने का होता है। और ये पढ़ने के बाद तो त्यान बहुत ही गुस्सा हो जाती है और कहती है कि उस ल्यूशी ने मुझे फूल बनाया, कौन उसके पर्सनल असिस्टेंट बनना चाहता है। फिर नेक्स्ट डे आ जाता है और ल्यूशी ऑफिस में होता है और ल्यूशी बहुत ही एक्साइटेड होता है कि आज से त्यान उसकी पर्सनल असिस्टेंट का काम करने वाली है। तभी त्यान यहाँ पर पहुँच जाती है और वो इसे कहती है कि मैंने इस कंपनी में टॉय डिज़ाइनर की जॉब के लिए इंटरव्यू दी थी, तो तुम मुझे बता सकते हो कि तुम मुझे पर्सनल असिस्टेंट की जॉब का ऑफर क्यों दे रहे हो? कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो गई है? तो लूशी कहता है कि कोई मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं हुई है, मैंने तुम्हें बोला था ना कि मैं तुम्हें कंपनी का सीनियर एम्प्लॉय बनाना चाहता हूँ और प्रेसिडेंट की असिस्टेंट की जॉब ही सबसे सीनियर एम्प्लॉय वाली जॉब है। तो त्यान कहती है कि फिर सॉरी, मुझे नहीं लगता कि मैं पर्सनल असिस्टेंट बनने की काबिल हूँ। और त्यान इसे गुड बाय बोलकर जा रही होती है। तभी ल्यूशी इसे रोकता है और कहता है कि शायद तुमने कॉन्ट्रैक्ट का लास्ट पेज नहीं पढ़ी हो, अगर तुम उसे पढ़ोगी तो तुम्हें मेरी सिंसियरिटी साफ नजर आएगी। फिर त्यान कॉन्ट्रैक्ट का लास्ट पेज पढ़ती है, उसमें सैलरी का बहुत ही हाई अमाउंट लिखा होता है। फिर त्यान हंसकर इसे कहती है कि तुम्हें क्या लग रहा है कि मैं पैसों की वजह से तुम्हें मना कर रही हूँ? तो ल्यूशी कहता है कि सभी को पैसे पसंद होते हैं। तो त्यान कहती है कि सिर्फ तुम्हारे जैसा इंसान ही सारी प्रॉब्लम को पैसे से सॉल्व करने का सोचता है। तो ल्यूशी कहता है कि हाँ, 99% प्रॉब्लम्स हम पैसों से सॉल्व कर सकते हैं और पैसों से ही बहुत ही आसानी से सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। फिर त्यान ये सब सुन के बहुत ही गुस्सा हो जाती है और उसे कहती है कि मैं तुमसे इतने देर से बहुत ही अच्छे से पेश आ रही थी, तुम्हें पता है तुम एक गैंग लीडर की तरह हो, हमेशा सनग्लासेस पहन के लोगों को ऐसे देखते हो और मैं तुमसे पहले से ही गुस्सा हूँ जो तुमने पार्टी में पूरा टाइम मेरा हाथ पकड़ के रखा था। तुम जैसा छिछोरा और वियर्ड लड़का ये सोच रहा है कि वो पैसों का यूज़ करके मुझे अपनी पर्सनल असिस्टेंट बना सकता है, तो तुम्हारे लिए बेहतर होगा कि तुम सपने देखना बंद कर दो। और ये बोलकर त्यान गुस्से में यहाँ से चली जाती है। और ये सारी बुराइयां सुनने के बाद तो ल्यूशी एकदम ही शॉक होता है और वो अपने असिस्टेंट से कहता है कि क्या ये लड़की मेरे बारे में ही बातें कर रही थी, क्या मैं छिछोरा और वियर्ड लड़का हूँ? तो असिस्टेंट इसे दिलासा देता है कि बॉस वो गुस्से में थी इसलिए उसने ऐसी कुछ भी बोल दी, आप तो ऐसे बिल्कुल भी नहीं हो। तो लूशी कहता है कि हाँ तुम एकदम सही कह रहे हो, ज़रूर उसे सैलरी का अमाउंट ज़्यादा नहीं लग रहा है इसलिए वो मना करके चली गई है, तो चलो हम हार नहीं मानेंगे और ट्राई करते रहेंगे।
मुझे यकीन है कि जब तक मेरे पास पैसा है मैं कुछ भी कर सकता हूँ। और फिर ल्यूशी असिस्टेंट के साथ फिर से त्यान के घर पे पहुँच जाता है और त्यान से कहता है कि मैंने वापस से कॉन्ट्रैक्ट को रिन्यू करके लाया हूँ। और फिर से इस बार ल्यूशी इसे सैलरी का अमाउंट बढ़ाकर कॉन्ट्रैक्ट दिखा रहा होता है, पर त्यान तो बिल्कुल भी नहीं मानती है। पर फिर भी कुछ ना कुछ करके ल्यूशी इसे मना ही जा रहा होता है, पर ल्यूशी की एक भी ट्रिक काम नहीं आती है। फिर नेक्स्ट डे आ जाता है और ल्यूशी अपने ऑफिस में होता है। तभी ल्यूशी की चाइल्डहुड फ्रेंड वेंचुआन उसे कॉल करती है और वो इसे कहती है कि अब्रॉड से मुझे आए हुए कितने दिन हो गए हैं, तो क्यों ना आज चलो हम लोग साथ में लंच करते हैं। तो ल्यूशी पहले तो नहीं मान रहा होता है, लेकिन वो वेंचुआन के इतना कहने पर मान जाता है। फिर हम देखते हैं कि बहुत बारिश होने लग जाती है और वेंचुआन एक रेस्टोरेंट में उसका वेट कर रही होती है। दूसरी तरफ हम त्यान को देखते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा अपसेट होती है क्योंकि आज वो दो तीन कंपनी में इंटरव्यू के लिए गई थी, लेकिन सारी कंपनी ने उसे रिजेक्ट कर दी। अब तभी वेंचुआन ये देखकर खुश हो जाती है कि ल्यूशी यहाँ पर पहुँच गया है। अब तभी वेंचुआन त्यान को वहीं से जाते हुए देख लेती है और वो सोचती है कि ये तो वही लड़की है ना जिसको ल्यूशी ने अपनी डेट बनाकर लाया था पार्टी में। और ल्यूशी भी त्यान को जाते हुए देख लेता है तो वो अपने असिस्टेंट से कहता है कि मेरे पास मौका आ गया है, मैं जाकर उसे मनाता हूँ, तुम जाकर वेंचुआन से कह दो कि मैं उसके साथ किसी और दिन लंच कर लूँगा। और फिर ल्यूशी अम्ब्रेला लेकर त्यान के पास पहुँच जाता है और त्यान इसे देखकर कहती है कि मेरा मूड अभी बहुत ही ख़राब है, इसलिए मेरा पीछा मत करो। तो लूशी से कहता है कि अगर तुम इसलिए अपसेट हो कि तुम इंटरव्यू से रिजेक्ट कर दी गई हो तो तुम मेरी पर्सनल असिस्टेंट बनना कंसीडर कर सकती हो। तो ये सुनकर त्यान गुस्सा हो जाती है और इसे कहती है कि तुम्हें कैसे पता कि मैं इंटरव्यू में रिजेक्ट हो चुकी हूँ। अच्छा मैं समझ गई, इन सब चीज़ों के पीछे तुम ही हो, तभी मैं सोचूं कि सारी की सारी कंपनीज ने मुझे क्यों रिजेक्ट कर दिया है। अब मैं एक टॉय डिज़ाइनर नहीं बन पाऊंगी, इसमें तुम बहुत ही खुश हो गए होंगे ना। तो ल्यूशी से कहता है कि तुम ऐसी जॉब को अपना ड्रीम क्यों बना रही हो जिसमें बहुत ही मुश्किलें हैं, तुम्हें जीने के लिए कोई आसानी सी जॉब ढूंढ लेनी चाहिए। तो ये सुनकर त्यान और भी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और कहती है कि मेरा ड्रीम है तो तुम मेरे ड्रीम के बीच में मत घुसो, और वैसे भी तुम जैसे लोग जो पैदा ही अमीर हुए हैं वो कैसे समझेंगे कि हम आम लोग कैसे ज़िंदगी जीते हैं। तुम्हें तो पहले ही सब कुछ मिल गया ना, तो तुम्हारे पास कोई हक नहीं है कि तुम मुझे बताओ कि मुझे क्या करना चाहिए। और ये बोलकर त्यान जा रही होती है तो ल्यूशी इसे रोकता है और इसे कहता है कि तुम्हें क्या पता कि मेरे जैसे लोग को भी कितनी मेहनत करनी पड़ती है और मेरे ऊपर भी मेरी कंपनी के सारे एम्प्लॉयज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है। तो त्यान कहती है कि तुम मेरा हाथ छोड़ो, तुम्हें देखकर ही मुझे बहुत ही गुस्सा आ रहा है। और फिर त्यान अपना हाथ छुड़ा रही होती है, तभी त्यान की वजह से ल्यूशी के सनग्लासेस गिर जाते हैं। और फिर वो इसे कहती है कि देखो मैं तुम्हें वार्निंग दे रही हूँ, मेरे सामने वापस मत नजर आना। और ये सारी चीज़ें सुनाने के बाद त्यान यहाँ से जा रही होती है, तभी ल्यूशी उसी की तरफ देख रहा होता है और सामने से ही एक रेड कलर की कार जाती है, जिसे देखने की वजह से ल्यूशी बेहोश होकर वहीं पर ही गिर जाता है। और त्यान देख लेती है कि ल्यूशी बेहोश हो गया है तो वो जल्दी से उसके पास आ जाती है। और फिर हम देखते हैं कि ल्यूशी हॉस्पिटल में होता है और त्यान और असिस्टेंट उसे देख रहे होते हैं और त्यान इसे कहती है कि अब ये ठीक है तो तुम ही इसका ख्याल रखो और अगर ये अब से मेरा पीछा ना करेगा तो इसने जो भी किया है मैं सब भूल जाऊंगी। तो असिस्टेंट त्यान को समझाता है कि तुम मेरे बॉस को गलत समझ रही हो, मैंने तुम्हारे मैटर को अच्छे से इन्वेस्टिगेट करा हूँ और मुझे पता चला है कि तुम्हें कंपनी से रिजेक्ट करवाने वाला केविन है और मेरे बॉस का इसमें कोई हाथ नहीं है। तो त्यान कहती है कि लेकिन वो केविन तो बस एक मामूली सा डिज़ाइनर था ना, उसकी इतनी पहुंच कैसे कि उसने मुझे रिजेक्ट करवा दिया। तभी इतने में लूशी को होश आ जाता है और वो इसे बताता है कि केविन काफ़ी सालों से काम कर रहा है, इसलिए उसने बहुत सारे कनेक्शन बना चुका है। तो क्या अब तुम मुझ पर ट्रस्ट कर रही हो कि मैं सच कह रहा हूँ? तो त्यान इसे पूछती है कि क्या तुमने सच में ये नहीं किया है? तो लूशी कहता है कि ऑफकोर्स मैंने ये नहीं किया हूँ। तो त्यान कहती है कि सॉरी, मेरा मूड बहुत ही ख़राब था इसलिए मैंने तुम्हें कुछ भी कह दी। तो लूशी कहता है कि कोई बात नहीं, वैसे भी मैं इन सब चीज़ों के पीछे नहीं हूँ। और फिर ल्यूशी अपने असिस्टेंट को ऑर्डर देता है कि अब मुझे केविन इस फील्ड में दिखना ही नहीं चाहिए। फिर असिस्टेंट यहाँ से चला जाता है। फिर त्यान भी इसे बाय बोलकर बाहर आ जाती है और वो असिस्टेंट और नर्स को बातें करते हुए सुन लेती है। और फिर त्यान को पता चल जाता है कि ल्यूशी को ब्लड से फोबिया है। और फिर त्यान सारी चीज़ें सोचने लग जाती है कि कैसे वो हमेशा रेड कलर को देखने के बाद बेहोश हो जाया करता था और त्यान जब उसे टच करती थी तो वो ठीक हो जाता था। फिर त्यान उसका टेस्ट करने के लिए रेड कलर की लिपस्टिक लगा लेती है और फिर वो लूशी के पास आ जाती है और लूशी जब उसे देखता है तो उसे देखकर उसे चक्कर आने लगते हैं। तो जल्दी से अपना सनग्लासेस लेने जाता है। तो त्यान वो सनग्लासेस उठा लेती है और उसका हाथ पकड़ लेती है तो लूशी को चक्कर आना बंद हो जाता है। फिर त्यान इसे कहती है, फिर त्यान इसे हंसकर कहती है कि यानी तुम्हें सच में रेड कलर को देखकर चक्कर आते हैं और मुझे टच करते ही तुम वापस से ठीक हो जाते हो। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर ही ख़त्म हो जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।